अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हमने इस चैप्टर को नेक्स्ट आगे कंटिन्यू करना है। वैसे तो हमारा टॉपिक है मूवमेंट ऑफ अर्थ, जहाँ से हमने स्टार्ट करना है, लेकिन लास्ट टाइम मैंने आपसे कहा था मैं आपको लीप ईयर समझाऊंगा। अच्छा, लीप ईयर क्या होता है कि जैसे हर साल जो है वो three hundred and sixty five days का होता है। एक साल जो है वो three hundred and sixty five days का होता है। जो लीप ईयर होता है वो three hundred and sixty six days का होता है, मतलब उसमें एक दिन ज़्यादा होता है। और वो एक दिन ज़्यादा कहाँ पर करते हैं? वो फेबररी में करते हैं। अगर आप नोटिस करें कि वैसे तो ट्वेंटी एट डेज़ का फेबररी होता है, वो लीप ईयर के अंदर फेबररी ट्वेंटी नाइन डेज़ का हो जाता है। तो लीप ईयर कौन से गुजरे? जैसे दो हज़ार सोलह के अंदर फेबररी जो है ट्वेंटी नाइन डेज़ का था। टू थाउजेंड ट्वेंटी भी जो कोविड के दौरान गुजरा वो जो साल था टू था, टू थाउजेंड ट्वेंटी भी ट्वेंटी नाइन डेज़ का था। सिमिलरली जो टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर अब साल आएगा, क्योंकि हर चार साल बाद लीप ईयर आता है, तो वो टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर जब आएगा तो वो भी ट्वेंटी नाइन डेज़ का आएगा। अब सवाल ये बनता है कि ये चार साल बाद क्यों आता है, तो वो हम देखेंगे। उसकी रीज़न है हमारी एक रेवोल्यूशन, रेवोल्यूशन के अंदर एक टाइम पीरियड है, उसकी वजह से ये होता है। <clears throat> सबसे पहली चीज़ है जो हमने पहले भी डिस्कस की थी कि रोटेशन उसको कहते हैं जब अर्थ जो है, ग्लोब जो है, वो अपने ही एक्सिस के इर्द गिर्द रोटेट करे। और रेवोल्यूशन हमने कहा था उसको कहते हैं जो सन के इर्द गिर्द जो अर्थ चक्कर लगाती है, रिवॉल्व करती है, इसको हम रेवोल्यूशन कहते हैं। तो ये जो लीप ईयर है वो रेवोल्यूशन से बनता है कि अर्थ जो है वो सन के इर्द गिर्द एक जब चक्कर लगाती है या एक रेवोल्यूशन कंप्लीट करती है तो उसको कितना टाइम लगता है? Three hundred and sixty five days and six hours. अब थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी फाइव days तो हो गया एक साल, मतलब उसको एक साल और फर्दर छः घंटे और भी लगते हैं रेवोल्यूशन करने में। अच्छा, अब ये तो एक चक्कर हो गया और छः साल एक एक्स्ट्रा बच गए। फिर सेकंड रेवोल्यूशन होती है, फिर क्या होता है three hundred sixty five days and six hours, मतलब एक साल और फर्दर छः घंटे। फिर तीसरे चक्कर पे भी ऐसे ही होता है, three hundred sixty five days and six hours. अब मतलब अगर आप देखें तीन चक्कर के बाद पहले चक्कर में छः घंटे, फिर दूसरे चक्कर के छः घंटे, तीसरे घंटे के तीसरे चक्कर में छः घंटे, और उसके बाद चौथा जब चक्कर रेवोल्यूशन कंप्लीट होता है तो फिर ये चार साल मुकम्मल हो चुके, थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव साल मतलब थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव डेज चौथा साल मुकम्मल हो गया, plus six hours further add हो गए। इसका मतलब है चार सालों के अंदर छः घंटे हर बार हमने देखा कि ये स्पेयर रह गए थे। तो six hours, six hours, six hours, six hours, और अगर हम इनको एडअप करें इन छः घंटों को चार दफ़ा, तो ये बनता है ट्वेंटी फोर आवर्स। और ट्वेंटी फोर आवर्स जो है हमारे पास इजाफी बच गए हैं एक साल से हट के, तो वो कितने हो गए? Twenty four hours is equal to one day. तो हर चार साल के बाद हमारे पास एक इजाफी एक दिन बच जाता है जो रेवोल्यूशन में कहीं ना कहीं काउंट नहीं हो रहा या कैलेंडर में आ नहीं रहा। तो फिर हम क्या करते हैं, फेबररी के जो ट्वेंटी एट डेज़ होते हैं उसको फिर हम ट्वेंटी नाइन डेज़ कर देते हैं, ताकि ये जो टाइम हमारा निकल रहा है साइड से छः घंटे इजाफी हो रहे हैं रेवोल्यूशन में, उसको हम एडअप करके कैलेंडर और टाइम पीरियड को ठीक कर लें। तो इसको हम कहते हैं लीप ईयर। ये हर चार साल के बाद आता है क्योंकि हर चार रेवोल्यूशंस के बाद एक दिन हमारे पास स्पेयर बच जाता है जो हम कैलेंडर में ऐड कर देते हैं। जी तो आज हमने स्टार्ट करना है मूवमेंट ऑफ अर्थ। ऑलरेडी मैं इस चीज़ को डिस्कस भी कर चुका हूँ, दोबारा हम क्विकली इसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले है रोटेशन। जैसे कि आपको पता है रोटेशन क्या होती है कि वो अपने एक्सिस पे जो मूव करता है, the earth moves around its axis, this is called rotation. और कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं इस रोटेशन के, तो अगर आप यहाँ पे डायग्राम देखें तो आपको पता है कि डायरेक्शंस में ऊपर नॉर्थ होता है, नीचे साउथ होता है, राइट साइड पे ईस्ट होता है और लेफ्ट साइड पे वेस्ट होता है। तो जो अर्थ है उसकी मूवमेंट क्या होती है, फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट, मतलब ऐसे रोटेट होती है। मतलब ये वेस्ट है साइड पे और यहाँ पे ईस्ट है, तो वेस्ट से ईस्ट की तरफ रोटेशन होती है, मतलब ऐसे रोटेशन होती है। अच्छा, नेक्स्ट है the speed of this movement is about 1700 kilometres per hour. इसका मतलब हर घंटे के अंदर तकरीबन 1700 किलोमीटर्स जो है इसकी मूवमेंट होती है इस रोटेशन की, मतलब बहुत तेज़ होती है लेकिन हमें फील नहीं होता। The earth takes a complete rotation around its axis in 24 hours. ये तो हमें पता है कि एक रोटेशन जो है वो 24 आवर्स में कंप्लीट होती है, मतलब एक रोटेशन जब कंप्लीट होती है तो एक पूरा दिन कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद है days and nights are formed as a result of this movement. बिल्कुल ऐसी है जैसे हमने लास्ट टाइम भी डिस्कस किया था, आपको शायद याद हो कि पाकिस्तान है, अगर फॉर एग्जांपल इसके सामने सूरज है तो ये अभी इस टाइम दोपहर है। अच्छा, फिर ये जब थोड़ा दूर दूर जाता रहेगा इस, इस मूवमेंट पे तो क्या होगा, शाम होती जाएगी, फिर रात हो जाएगी क्योंकि पाकिस्तान तो अपोजिट साइड पे चला गया, फिर आहिस्ता आहिस्ता सुबह होना शुरू होगी और फिर दोपहर हो जाएगी। तो अगर देखा जाए सन के सामने जब पाकिस्तान आएगा तो तभी सुबह होगी या दोपहर होगी या फिर थोड़ी शाम हो जाएगी, वरना अगर ऑपोजिट साइड पर होगा तो रात हो जाएगी। तो ये जब रोटेशन एक कंप्लीट होती है तो बेसिकली दिन रात कंप्लीट हो जाते हैं, दिन रात फॉर्म होते हैं और इस तरह एक दिन कंप्लीट हो जाता है। इस पेज पे आपको एक एक्सपेरिमेंट बताया गया है कि आप कैसे डेज और नाइट्स फॉर्म कर सकते हैं। वो कह रहा है कि एक टॉर्च लें, उसके सामने आप बॉल रखें, बॉल को आप स्लो स्लो घुमाएं तो आप देखेंगे टॉर्च जो है सन का काम कर रही होगी यहाँ पे और बॉल जो है वो अर्थ का काम कर रही होगी, और आपको समझ आ जाएगी कि जिस साइड पे टॉर्च पड़ रही होगी वहाँ सुबह, दोपहर या शाम होगी, और जैसी रोटेट करेगी बॉल तो मुख्तलिफ जगहों पर फिर सुबह, दोपहर, शाम बनेगी। इसी तरह अर्थ भी काम करती है। यही एक्सपेरिमेंट बताया गया है यहाँ पे। इसके बाद है change the length of days and nights. ये इंपॉर्टेंट है कि कई बार आप कहते हैं कि जी सर्दियों में जो है वो दिन छोटे होते हैं, गर्मियों के जो है वो दिन बड़े होते हैं, तो ये क्या रीज़न है, ये क्यों यहाँ पे डेज़ और नाइट्स शॉर्ट और लॉन्ग होते रहते हैं। आपको डेज़ और नाइट्स की लेंथ समझाने के लिए मैं पेज नंबर एट पे आया हूँ, जो, जो कि एक्चुअली सीजन्स का टॉपिक है, लेकिन इसकी डायग्राम को यूज़ करते हुए मैं आपको डेज़ और नाइट्स समझाऊंगा। अच्छा, अगर आप यहाँ पे डायग्राम के ऊपर देखें तो जो अर्थ है बेसिकली वो सीधी नहीं होती, थोड़ी टिल्टेड होती है। टिल्टेड कितनी होती है, 66 एंड हाफ डिग्री पे टिल्टेड होती है, जो आपके बुक के पेज नंबर सिक्स पे यहाँ पे आपको बताया गया है। अच्छा, अब होता क्या है कि ऑब्वियसली अर्थ तो रिवॉल्व कर रही है, आप डायरेक्शंस देख सकते हैं, यहाँ पर रेवोल्यूशन हो रही है, ठीक है। अब अर्थ जब रिवॉल्व कर रही है तो उसकी मुख्तलिफ पोजीशंस होती हैं, उसके ऑर्बिट में सन के इर्द गिर्द मुख्तलिफ पोजीशंस होती हैं। अगर आप यहाँ पे देखें इस जगह पे, तो यहाँ पे लिखा हुआ है सितंबर 22। सितंबर 22 को जो अर्थ है वो इस डायरेक्शन में है, लेकिन उसको सन की जो लाइट है वो हाफ हाफ लग रही है। इसका मतलब है कि इक्वेटर पे अगर आप ऐसे देखें इस तरह से, तो उसको हर साइड पे टिल्ट, अगर टिल्टेड भी है उसको हर साइड पे नॉर्थ पोल पे भी और साउथ पोल पे भी इक्वल लाइट पड़ रही है। इसका मतलब है कि जो नॉर्थ साइड पे भी जो कंट्रीज़ हैं या इवन साउथ साइड पे भी जो कंट्रीज़ हैं उसको इक्वल सूरज मिल रहा है और इक्वल रात मिल रही है। इसका मतलब सितंबर के अंदर आपके जो दिन और रात होते हैं वो बराबर होते हैं, क्योंकि सूरज की लाइट जो है वो नॉर्थ पे और साउथ पे इक्वल टाइम पड़ती है। अच्छा, अब हमने कहा इस तरह से टिल्टेड, अब जैसे ही ये सन के इस साइड पे जाएगा तो आप नोट करें मैंने थोड़ा अर्थ को टिल्ट किया हुआ है और ये नॉर्थ साइड है और ये साउथ साइड है। अब होगा क्या, जब रोटेशन भी हो रही है यहाँ पे, दिन चेंज हो रहा है, तो आपके साउथ साइड पे ज़्यादा धूप पड़ रही होगी, नॉर्थ पे बहुत कम धूप पड़ेगी। इसका मतलब ये है कि ये दिसंबर के दिन है और यहाँ पे नॉर्थ में क्योंकि सूरज बहुत कम पर टाइम पे पड़ रहा है, इसका मतलब वहाँ पे दिन छोटे हो जाएंगे। अगर आप यहाँ पे देखें तो पाकिस्तान यहाँ पे है, तो अगर मैं टिल्टेड रखूँ इसको तो बहुत यहाँ पे जब आएगा तो बहुत थोड़े टाइम के लिए सूरज होगा और फिर रात हो जाएगी, ठीक है। तो दिसंबर के टाइम में, दिसंबर में आपको पता है दिन छोटे होते हैं सर्दियों में, और जो रातें हैं वो लंबी होती हैं, इसलिए नाइट टाइम ज़्यादा होता है, सूरज तो पड़ नहीं रहा होता। सिमिलरली फिर आप मार्च में आते हैं, मार्च में भी जब आप देखते हैं तो मार्च के अंदर भी जो नॉर्थ और साउथ पोल है, क्योंकि इस तरह से टिल्टेड है, तो ये नॉर्थ और साउथ पोल पे सेम जो है आपको लाइट पड़ रही होती है। फिर जून में जब आप आते हैं तो फिर इस तरह से होता है। उस टाइम जून में क्या होता है, अगर मैं डायग्राम में आपको दिखा सकूँ, यहाँ पे जून में क्या होता है कि यहाँ पे पाकिस्तान है और नॉर्थ पोल जो है वो टिल्टेड है टुवर्ड्स सन, तो इसका मतलब है जो नॉर्थ पोल है उसके ऊपर सूरज ज़्यादा टाइम रहेगा और दिन लंबे रहेंगे, और साउथ पोल पे यहाँ पे दिन छोटे होंगे और रातें लंबी होंगी। तो जब नॉर्थ पोल पे ज़्यादा टाइम सूरज पड़ा, दिन लंबे होंगे और रातें छोटी होंगी। और इसी चीज़ को समझते हुए, डेज़ और नाइट्स की लेंथ को समझते हुए हम ये भी समझ सकते हैं कि सितंबर में क्योंकि इक्वल डेज़ और इक्वल नाइट्स हैं, इसकी वजह से टेम्परेचर जो है वो इतना ज़्यादा ना गर्मी होती है ना सर्दी होती है सितंबर में। मार्च में भी सेम सिचुएशन है, आधे दिन रात होती है और आधा दिन सुबह होती है, मतलब दिन होता है रात होती है, इक्वल डेज एंड नाइट्स, इसमें भी टेम्परेचर सेम रहता है। दिसंबर के अंदर क्योंकि रातें लंबी होती हैं और सूरज बहुत कम टाइम के लिए नॉर्थ पोल पे पड़ता है, नॉर्दर्न साइड पे पड़ता है, इसलिए आप देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर उस टाइम सर्दी होती है, क्योंकि सूरज बहुत कम टाइम जो है वो डायरेक्टली मिल रहा होता है नॉर्थर्न साइड को, पाकिस्तान को या इन तमाम कंट्रीज़ को। सिमिलरली अगर आप इस साइड पे आ जाएँ तो जून के अंदर अगर आप देखें तो यहाँ पे जून में गर्मी होती है क्योंकि नॉर्थर्न साइड को कंटिन्यूसली आपको यहाँ पे धूप मिल रही होती है, जो आजकल मौसम आने वाला है कि यहाँ पे कंटिन्यूसली आपको गर्मी मिलेगी। तो आप देखें इस टिल्ट की वजह से और दूसरा इस रेवोल्यूशन की वजह से दो चीज़ें हो रही हैं। एक तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जो length of days and nights हैं वो फॉर्म हो रहे हैं, मतलब डेज और नाइट्स की लेंथ, डेज और नाइट्स नहीं, डेज और नाइट्स तो आपकी रोटेशन से फॉर्म होती हैं, लेकिन जो लेंथ है वो आपकी बन रही है इसकी रेवोल्यूशन से, उसकी पोजीशन से, ऑर्बिट में कौन सी पोजीशन पे है, और एक टिल्ट की वजह से। और दूसरी चीज़ इसी टिल्ट और इसी मूवमेंट की वजह से सीजन्स भी बन रहे हैं। जैसे कि आपको पता है कि मार्च के अंदर स्प्रिंग का मौसम होता है, फिर आपको पता है जून के अंदर समर होता है, फिर आपको पता है सितंबर के अंदर ऑटम होता है, और दिसंबर के अंदर फिर विंटर्स होती हैं। तो आपको पता है कि ये मूवमेंट की वजह से और इस टिल्ट की वजह से कि अगर नॉर्थ साइड सूरज की तरफ है तो वहाँ पे समर होगा, अगर यही नॉर्थ साइड इधर इस साइड पे देखेंगे तो वो अवे फ्रॉम the सन है तो वहाँ पे क्या होगा, विंटर्स होंगी। यहाँ इक्वल है और यहाँ पे भी इक्वल है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपको अगर आप देखें सीजनल वेरिएशन, यहाँ पे यही डिटेल बताई गई है। डेज और नाइट्स की लेंथ के हवाले से ये भी एक डायग्राम पेज नंबर सेवन पे दी गई है और बताया गया है कि डायरेक्ट सनलाइट क्योंकि टिल्ट है तो यहाँ पे नॉर्थ साइड को डायरेक्ट लग रही होती है और इस टाइम में अगर आप देखें तो साउथ साइड को लग रही होती है। तो ये उन्होंने थोड़ा सा बताया है कि किस तरह से टिल्ट की वजह से जो है वो इस साइड पे दिखाएं लॉन्गर नाइट्स हैं और यहाँ शॉर्टर डेज हैं। फिर इसी तरह बताया गया यहाँ पे लॉन्गर डेज हैं और यहाँ पे जो है वो शॉर्टर नाइट्स हैं। और इस तरह से उनका बताया गया नॉर्थ पोल पे और साउथ पोल पे डिफरेंट है कि अगर आप नॉर्थ पोल पे देखेंगे तो ऊपर longer nights shorter days, south pole पे देखेंगे शॉर्टर नाइट्स लॉन्गर डेज, क्योंकि सूरज इस साइड पे लग रहा है, ठीक है, वो अवे फ्रॉम the सन है ये वाली साइड। सिमिलरली अगर आप ये देखें सनलाइट है तो नॉर्थ पोल टुवर्ड सनलाइट है तो ऊपर लॉन्गर डेज, क्योंकि सनलाइट तो लगती जा रही है, लॉन्गर डेज हैं और नाइट शॉर्टर होंगी। साउथ पोल के ऊपर अगर आप देखें सनलाइट नहीं लग रही डायरेक्टली क्योंकि टिल्ट भी है, साउथ पोल दूर चला गया, अवे फ्रॉम the sunlight है, तो यहाँ पे डेज शॉर्टर होंगे और नाइट्स लॉन्गर होगी। और ये थोड़ा सा आपको देखेंगे डायग्राम तो ऑटोमेटिकली खुद भी समझ आ जाएगा। इसके बाद रेवोल्यूशन अगर हम यहाँ पे देखें तो रेवोल्यूशन का टॉपिक है जो पेज नंबर सेवन पे है। तो रेवोल्यूशन जो है वो होती है एंटी क्लॉकवाइज। इसका मतलब है कि अगर यहाँ पे सन है सेंटर के अंदर तो ये मूवमेंट जो है अर्थ की या प्लैनेट्स की, ये एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट है। एंटी क्लॉकवाइज कहते हैं कि क्लॉक की मूवमेंट का ऑपोजिट, मतलब क्लॉक की मूवमेंट आपको पता है कि टिक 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 ऐसे मूव करती है, लेकिन ये ऑपोजिट मूव कर रही है तो इसको हम एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट कहते हैं।
और हम ये भी जानते हैं रेवोल्यूशन क्या होता है, the movement of earth in its orbit around the sun is called revolution. और कितनी स्पीड से मूव कर रहे हैं, the speed of this movement is about 107,000, मतलब कि 1,07,000 किलोमीटर्स पर आवर, एक घंटे के अंदर इतनी स्पीड के साथ मूव कर रहा है। The earth completes a revolution in its orbit in से 365 डेज एंड 6 आवर्स। ये जो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि एक रेवोल्यूशन मतलब कि अर्थ यहाँ से मूव करके दोबारा एक चक्कर जब कंप्लीट करता है, एक रेवोल्यूशन कंप्लीट करता है, तो उसको 365 डेज मतलब कि एक साल और फर्दर 6 घंटे लग जाते हैं। Seasons are formed by this movement. जैसे हमने रोटेशन में बात की थी कि days and nights are formed in rotation, तो यहाँ पे seasons are formed due to revolution. The orbit in which the earth revolves is oval in shape. और हम ये बता दें कि जो, अ, ये जो मूवमेंट है, ये जहाँ पे ऑर्बिट मूव, जिसके ऊपर मूव कर रहा होता है अर्थ, ये सर्कुलर नहीं है बल्कि थोड़ा सा ये और इसके ऑर्बिट की शेप ओवल शेप है, ठीक है। इसके बाद हमारा टॉपिक है सोलर एक्लिप्स और लूनर एक्लिप्स। इसको क्विकली अगर हम समझने की कोशिश करें तो मैं डायग्राम, डायग्राम पे डायरेक्टली जाऊंगा और आपको समझाऊंगा कि सोलर एक्लिप्स और लूनर एक्लिप्स होता क्या है। अच्छा, सोलर एक्लिप्स ये होता है कि जब अर्थ और सन के दरमियान मून आ जाए। इसका मतलब ये है कि अगर दोपहर के टाइम कभी भी अगर आप आसमान की तरफ देखें और आसमान जो है वो चांद से कवर हो जाए, क्योंकि हम अर्थ पे मौजूद हैं और हम सूरज को देख रहे हैं और उस हम दोनों के दरमियान, मतलब कि अर्थ के ऊपर अगर आप खड़े हैं यहाँ पे और अगर आप सूरज को देख रहे हैं तो इन दोनों के दरमियान अगर चांद आ जाए तो चांद कवर हो जाएगा सूरज से, ठीक है, सूरज के ऊपर चांद आ जाएगा और उससे क्या होगा, एक सोलर एक्लिप्स हो जाएगा। अगर आप यहाँ पे देखें तो इस तरह की एक चीज़ बन जाएगी, जो लास्ट ईयर भी सोलर एक्लिप्स हुआ था और बहुत सारे लोगों ने दुनिया में उसको देखा भी था कि यहाँ पे सूरज के ऊपर क्या हो गया था, अ, चांद आ गया था, जिसकी वजह से चांद ने सूरज को कवर कर दिया था। तो अब हम कहेंगे कि when moon comes between the earth and the sun, क्या होता है, सोलर एक्लिप्स अकर होते हैं। सेकेंडली, अगर अर्थ और सन, अ, सॉरी, मून और सन के दरमियान अर्थ आ जाए, जैसे कि रात के टाइम अगर आप देखें तो आप अर्थ पे खड़े हैं और आप मून को देख रहे हैं। अब मून क्यों चमक रहा है, क्योंकि वो सन की लाइट से चमक रहा होता है। तो क्या होता है, कई बार मून जो है वो अर्थ के पीछे छुप जाता है और उसको सनलाइट डायरेक्टली नहीं मिल पाती। जब वो मून छुप जाता है या मून का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाता है, डल हो जाता है, इसको हम लूनर एक्लिप्स कहते हैं। तो सिमिल, सिंपल सी बात है कि जब अर्थ और सन के दरमियान मून आ रहा है, दिन का टाइम है, सोलर एक्लिप्स, ठीक है, सोलर मीन्स सन से रिलेटेड है, दिन का टाइम होता है, इसको सोलर एक्लिप्स कहते हैं। लूनर एक्लिप्स क्योंकि ये मून से रिलेटेड है और मून क्योंकि वहाँ पीछे छुप जाता है अर्थ के, सन की लाइट डायरेक्टली नहीं पड़ पाती, तो मून और सन के दरमियान जब अर्थ आ जाती है तो हम इसको लूनर एक्लिप्स कहते हैं और ये रात के टाइम अकर होता है।
पेज नंबर नाइन के ऊपर एक सिंपल सा एक्सपेरिमेंट दिया गया है कि जैसे जो आपकी आँखें हैं वो अगर फॉर एग्जांपल हम उसको अर्थ समझ लें और बल्ब को हम यहाँ पे सन समझ लें, तो अगर आप दरमियान में कॉइन कोई ले आएँगे या कोई चीज़ रख लेंगे तो क्या होगा, उसकी लाइट आपकी आँखों में नहीं पड़ेगी। तो यही रोल है, ये अर्थ है, ये सन है और ये मून का रोल यहाँ पे अदा कर रहे हैं। तो इस तरह का एक्सपेरिमेंट करके आप ये चीज़ें भी कर सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है आपका कॉन्टिनेंट्स एंड ओशियंस। तो जैसे कि हमने बात की थी कि अर्थ के सरफेस जो है वो 510 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर्स पे है उसका एरिया, और इसके ऊपर जो लैंड है वो तकरीबन 29 परसेंट है और इसके ऊपर जो वाटर है वो 71 परसेंट है। और इसके ऊपर जो लैंड है वो डेफिनेटली कॉन्टिनेंट्स में डिवाइडेड है। और अगर हम देखें कि कौन कौन से कॉन्टिनेंट्स हैं तो सबसे बड़ा जो कॉन्टिनेंट है वो है एशिया, लैंड वाइज हम एरिया वाइज कह रहे हैं, उसके बाद अफ्रीका, फिर नॉर्थ अमेरिका, फिर साउथ अमेरिका, फिर एंटार्क्टिका, उसके बाद है आपका यूरोप, फिर है ऑस्ट्रेलिया। ये सात बड़े कॉन्टिनेंट्स हैं। इसकी आप डिटेल पढ़ें, बहुत ही सिंपल डिटेल है, डायग्राम से भी आप देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ पे कॉन्टिनेंट्स मौजूद हैं। एशिया है, फिर उसके बाद हमने बात की अफ्रीका है, फिर हमने बात की नॉर्थ अमेरिका है, फिर साउथ अमेरिका है, और उसके बाद फिर है एंटार्क्टिका, और उसके बाद फिर हम बात करेंगे यूरोप और ऑस्ट्रेलिया, यूरोप एंड ऑस्ट्रेलिया। तो एरिया वाइज अगर आप देखें सबसे बड़ा एशिया है, फिर उसके बाद नॉर्थ अमेरिका सॉरी अफ्रीका है, फिर नॉर्थ अमेरिका है, फिर साउथ अमेरिका है, फिर एंटार्क्टिका है एरिया वाइज, फिर यूरोप है और फिर ऑस्ट्रेलिया है। ये सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं और इनकी डिटेल आपको यही बताई गई है कि ये किन लोकेशंस पे पाया गया है या पाया जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का वो है ओशियंस। ओशियंस जो है हमारे पास वो मेजरली पांच बड़े ओशियंस हैं। There are five big oceans. और ओशियन किन को कहते हैं? A huge mass of water is called ocean. जो बहुत ज़्यादा पानी जहाँ पे होता है और बहुत सबसे बड़ा आप समझ लें एरिया पानी का, उसको हम ओशियन कहते हैं। और ओशियन और सी, सी जो है वो डिफरेंट होता है। जो ओशियन और लैंड के दरमियान कुछ पानी होता है अक्सर हम उसको सी कहते हैं। आसान लफ्ज़ों में the adjacent water body along with the land, उसको हम कहेंगे ये सी है, ठीक है। जो सी के बाद फर्दर आगे पानी होता है हम उसको ओशियन कहते हैं, क्योंकि बहुत वाइड होता है, बहुत ही ह्यूज होता है वो। अच्छा, यहाँ पे पांच ओशियंस हमें पता है। सबसे बड़ा पैसिफिक ओशियन, फिर अटलांटिक, फिर इंडियन, फिर सदर्न एंड नॉर्दर्न। इसमें भी इसकी लोकेशन बताई गई है कहाँ कहाँ पर है। और आप अगर यहाँ डायग्राम में देखेंगे तो आपको ओशियंस का भी बताया गया है। अगर आप देखें यहाँ पे पैसिफिक है, ये यहाँ पे अटलांटिक है यहाँ पे, और यहाँ पे इंडियन है, फिर आपका नॉर्दर्न और सदर्न, क्योंकि पैसिफिक यहाँ पे भी है, दुनिया गोल है, तो यहाँ पे आपको नज़र आ जाएगा। अगर मैं यहाँ से ग्लोब से आपको बता सकूँ तो ग्लोब में भी आपको बताऊँ, ये पैसिफिक ओशियन है अगर आप यहाँ पे देख सकें, और इसकी ऑपोजिट साइड पे यहाँ पे अटलांटिक है, और यहाँ पे अगर आप देख सकें तो इंडियन है, और फिर यहाँ पे सदर्न है, और ऊपर जो है नॉर्दर्न है। तो यही आपने पढ़ना था। यहाँ पे हमारा चैप्टर हो जाता है ख़त्म। आप लोग अपने यूनिक नोट्स को यूज़ करते हुए वहाँ से एम याद करें, शॉर्ट क्वेश्चंस याद करें और लॉन्ग क्वेश्चन याद करें। Thank you very much.